Hello everyone, welcome once again to my channel English classes UP board. Students, class ninth में एनसीईआरटी का नया सिलेबस आने पर अब supplementary में भी एक लॉन्ग क्वेश्चन पुटअप किया जाएगा। पहले ये नहीं आया करता था, लेकिन इस बार से लॉन्ग क्वेश्चन supplementary में आपको याद करना होगा। आज इस वीडियो में हम lesson one the lost child के लॉन्ग क्वेश्चन के आंसर को पढ़ रहे हैं और इस वीडियो में मैंने एक ही आंसर प्रिपेयर कर दिया है ताकि आपको दो या तीन लॉन्ग क्वेश्चन के आंसर याद नहीं करने पड़ेंगे। इस एक ही आंसर से आपके सभी क्वेश्चन का सोल्यूशन मिल जाएगा। इस लेसन से कोई भी लॉन्ग क्वेश्चन आ जाए, आपको केवल इसी एक आंसर को लिखना होगा। तो I think ये वीडियो आपके लिए काफी हेल्पफुल रहेगी, तो प्लीज इसे लाइक कर दीजिएगा और यदि आप फर्स्ट टाइम इस चैनल पर स्टडी कर रहे हैं तो इस चैनल को सब्सक्राइब करना ना भूलें। आइए आंसर स्टार्ट करते हैं। Supplementary moments lesson one the lost child long question answer. Question number one, write a note on the theme of the story the lost child. Lost child कहानी की थीम के बारे में एक लेख लिखिए। इस क्वेश्चन में पूरी कहानी कवर हो जाती है और ये क्वेश्चन दूसरे तरीके से भी पूछा जा सकता है, जिसे मैंने यहाँ लिखा है। What were the things that the boy wanted? कौन सी चीजें थीं जिन्हें वह लड़का लेना चाहता था? To possess when he was with his parents, जब वह अपने माता-पिता के साथ था। क्वेश्चन इस तरह से लिखा हुआ आए या फिर इस तरह से लिखा आए या फिर इस लेसन से रिलेटेड कोई भी क्वेश्चन लिखा हो, आपको यही नीचे लिखा हुआ सेम आंसर लिखना होगा। आंसर की फर्स्ट हेडिंग है फेस्टिवल ऑफ स्प्रिंग, बसंत का त्योहार। It was spring season, बसंत का मौसम था। There was happiness all around, चारों तरफ खुशियां थीं। People were going to a fair nearby village, पास ही के गांव में, नियर बाय नजदीक के, पास के गांव में लोग एक मेले में जा रहे थे। अ चाइल्ड एक बच्चा, ऑल्सो भी, गोज टू अ फेयर एक मेले में जाता है, विद his parents अपने माता-पिता के साथ। एक बच्चा भी मेले में अपने माता-पिता के साथ जाता है। इस तरह से हमने फर्स्ट हेडिंग में इस, इस कहानी की स्टार्टिंग को बता दिया कि एक लड़का मेले में अपने माता-पिता के साथ घूमने जा रहा है और वसंत का मौसम है।
अब हमारी सेकेंड हेडिंग है the child full of excitement and life. एक बच्चा जो भरा हुआ है खुशियों से, जीवन से। A child who is going to fair, एक बच्चा जो मेले में जा रहा है विद his parents, अपने माता पिता के साथ, इज फैसिनेटेड बाय एवरीथिंग, हर चीज से आकर्षित होता है। फैसिनेटेड अट्रैक्ट होना, आकर्षित होना। That is new to him, जो भी चीज उसके लिए नई है, हर एक नई चीज के प्रति वह आकर्षित हो रहा है। ही कैचेस बटरफ्लाई, वह तितली पकड़ता है। कलेक्ट्स पेटल, पत्तियाँ इकट्ठी करता है। ऑफ द फ्लावर्स, फूलों की पत्तियाँ कलेक्ट करता है। बट ही फॉरगेट्स, लेकिन वह भूल जाता है ऑल that, उन सभी चीजों को, as soon as he watches other thing, जैसे ही वह किसी दूसरी चीज को देखता है। अब यहाँ से थर्ड हेडिंग स्टार्ट होती है व्यू ऑफ द फेयर, मेले का दृश्य। चाइल्ड सीज टॉयज, उस बच्चे ने देखे खिलौने, बैलून, गुब्बारे, गार्लैंड ऑफ गुलमोहर, गुलमोहर की माला, डिस्प्लेड इन द शॉप, जो दुकानों में प्रदर्शित की गई थी। ही लैग्स बिहाइंड, वह पीछे छूट जाता है, फ्रॉम हिज पेरेंट्स, अपने माता पिता से। Due to the attraction of these thing, इन चीजों के आकर्षण के कारण। ड्यू टू मीन्स कारण, अट्रैक्शन आकर्षण, दीज थिंग्स इन चीजों के। The boy wants to buy toys, वह लड़का खरीदना चाहता है खिलौने, barfi, flowers and balloon. But लेकिन ही मूव्स ऑन, वह आगे बढ़ जाता है। बिकॉज क्योंकि ही नोज, वह जानता है, दैट कि his parents will not buy them, वह जानता है कि उसके पेरेंट्स, उसके माता-पिता ये सारी चीजें उसे खरीद कर नहीं देंगे। अब यहाँ नेक्स्ट हेडिंग स्टार्ट होती है व्हेन ही गॉट लॉस्ट, जब वह खो गया। देयर वॉज अ राउंड अबाउट, एक झूला आया इन द फेयर, मेले में। He wanted to go on the round about, वह उस झूले में झूलना चाहता था। ही रिक्वेस्टेड, उसने प्रार्थना की, टू हिज पेरेंट्स, अपने माता-पिता से। देयर वॉज नो रिप्लाई, लेकिन कोई भी उत्तर नहीं आया, क्योंकि उसे पता था कि मेरे माता-पिता हर चीज खरीदने से मना कर देते हैं, तो वह अपने ही आप आगे चलता गया, आगे चलता गया। लेकिन जब उसे माता-पिता की जरूरत पड़ी और उसने झूले में बैठने के लिए कहा और कोई रिप्लाई नहीं आया, his parents were not with him, उसके माता पिता उसके साथ नहीं थे। टीयर्स रोल डाउन, उसकी आंखों से आंसू बहने लगे। फ्रॉम his eyes, उसकी आंखों से। नेक्स्ट हेडिंग है his only wish, उसकी केवल एक इच्छा, उसकी एकमात्र इच्छा। The child wanted to buy a number of things, वह बच्चा बहुत सारी चीजें खरीदना चाहता था। बट लेकिन now he did not have interest in them, लेकिन अब बच्चे को उन चीजों में कोई इंटरेस्ट, कोई रुचि नहीं थी। He only want his mother and father, अब वह केवल अपनी मम्मी और अपने पापा को प्राप्त करना चाहता था। बच्चों, इस तरह से ये आंसर लॉस्ट चाइल्ड कहानी की पूरी थीम को कवर करता है और इसमें हर एक चीज हमने शामिल कर ली है, इसीलिए कोई भी क्वेश्चन पुट अप करने पर आपका ये आंसर सफिशिएंट होगा। I hope students ये वीडियो रियली आपके लिए हेल्पफुल रही होगी। प्लीज मुझे कमेंट बॉक्स में अपने व्यू जरूर बताइए और न्यू कमर्स से रिक्वेस्ट है कि चैनल को सब्सक्राइब करना ना भूलें और वीडियो को लाइक भी कर दीजिएगा। नेक्स्ट वीडियो जल्दी से जल्दी आपके पास पहुंच जाएगी। Thank you very much.